नमस्कार मीतरो आज हम आ चुके हैं जेसल मेर की यात्रा के लिए अब ये जो सब सारे देख रहे हैं यहाँ पर बनाया गए है जेसल मेर के यहाँ पर पास में जो भी डेजर्ट है उसी के सामने रोड के सामने है इसी के सामने डाइरेक्ट एक डेजर्ट पड़ता है उसी को ह हम दिखाने वाले हैं वही सब सफारी यहां पर जो भी है यहां से सफारी के रिए सब कुछ मिल जाएगा लेकिन अभी हम लोगों ने अंट्री की है अब आगे चलके देखते हैं रस्ते में आपको बहुत सारे लोग बाइक रोक रोक के बोलेंगे इतना रुपिया इतना रु और आपको कोई भी सफारी या कैम्पिंग का जो भी बुकिंग करवाना हो यहाँ पे ओंडर स्पॉट आकर ही करिए नहीं तो आपको थगे जाने की संभावना बहुत है इस वक्त हम जो देख रहे उसे सम डेजर्ट बोलते है और यह जेसलमेर से बहुत दूर है वहाँ से यह आपको बाइक यह कार करके आना बड़ता है कि अबना है कि अग्याद का है कोई देख से पार्ट है कि मुझराद का है कोई है उंट की सवारी के लिए भी पहले से कितना है रिटन राउंड का सब कुछ प्राइस नकी कर लिजेगा क्योंकि बाद में आपको दिक्कत आ सकती है जब ओफ सिजन रहता है तो ये लोग 20 रुपे में भी उपर तक ले जाने के लिए आपको बोलते हैं लेकिन आपको खुद को और इसके पीछे ये सब जाड़ी जाकरा जो लगे हुए है ऐसे जाड़िया रहती है यही सब रहता है इससे जदा घना जंगल जैसा रहता है वही सब रहता है बाकी पास में बॉर्डर है ऐसा बोलते है लेकिन वहाँ पर जाने की कोई जरूरत नहीं है जंगल में जाने के जब आप बड़ी फैमिली में हो तो ये ट्रॉली बहुत काम आती है हमने जब सम डेजर्ट में एंट्री की तो हमने सबसे पहले यहां से कुछ लिया नहीं और लास्ट में चले गए कि कहां तक ये डेजर्ट पड़ता है और आखरी जो केंपिंग साइट रही थी है वहां से फिर रिटन आये सब नजारा लेने के बाद हमने उन्ट पे सवारी की वहां से हमने सबसे उची चोटी पर जाना पसंद किया अब आज जीटने लगेगा पूरा प्रिया अब आज़ाए गज शीटने जीट एफ टूराव इना प्रूराव जाज़ाए GPS signal lost और ये है जेसल मेर की सबसे उची चोटी जहाँ पर हम खड़े है ये ये पिछे इस तरह से जंगल है और इस तरह ये पूरा कैपिंग साइट है जहाँ से हम ओट लेकर चड़े थे और अब हम लेटे हैं हमारा ओट वापस चला गया है यह सबसे उची चोटी पीछे जंगल है जंगल मतलब का नाचला में जंगल नहीं रहता है यही जाडिया वाला जंगल रहता है यहाँ पर भी लोग डारूपी के बॉटल फैंक जाते है दोस्तो ऐसा मत करिये यह हमारे लिए है पर यह तंस्टव है इसको अच्छा रहने दिजिए यहाँ पर सिजन के अलावा ओफ सिजन में आना थोड़ा अच्छा लगता है तब ही आपको उपर जाके थोड़ी सांती मिलेगी नहीं तो बहुत भीड मिलेगी आपको इतनी सांती अभी जो है वैसे नहीं मिलने वाली है और अगर आप बच्छों के साथ में आ रहे हो तो बढ़िया रहेगा कि आफ सिजन में आए ताकि आपको सांती भी मिले और बच्छों को इस तरह से खेलना लेकिन यहाँ रखिए कि इसमें कांच ना हो क्योंकि कांच अगर रहेगा तो बच्छों को लग सकती है